इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं finalisation of accounts in Tally Prime के बारे में। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए सबसे पहले वीडियो पाने के लिए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। वीडियो कैसा लगता है जरूर बताइए। ये Part 1 है वीडियो का, अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो जरूर कमेंट कीजिए। Part 1 में हम वाउचिंग ऑफ एक्सपेंसेस कैसे करेंगे Tally Prime में, कैसे एरर को ठीक करेंगे वो देखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं finalisation of accounts है क्या। Finalisation of accounts का मतलब है जो भी आपका एरर है या ओमिशंस है वो आपको दूर करना है, आपको चेक करना है फाइन, अ, आपके अकाउंट्स को, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को। Generally ये जो है एट द year and किया जाता है, लेकिन मैं रेकमेंड करती हूँ कि आप लोग मंथली बेसिस पे जरूर फाइनलाइज कीजिए अपने अकाउंट्स को एज एन अकाउंटेंट या एज अ कंसल्टेंट, ताकि आपको पता रहे कि एरर कहाँ है और टाइमली डिटेक्शन हो जाए, जिस कारण से जो इंटरेस्ट और पेनल्टीज है वो बच जाए। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पीएल में जाएँगे। पीएल में जाने के बाद आप देख सकते हैं कौन से ईयर का डेटा मैंने लिया है। ये डमी डेटा है लेकिन एकदम प्रैक्टिकल है। आपको जितने भी एक्सपेंसेस हम यूज करेंगे डे, डेली बेसिस पे आपको दिख जाएँगे। तो ये अप्रैल 20 से लेकर मार्च 21 तक का डेटा है। मैं शिफ्ट एंटर सिंपली करती हूँ। यहाँ पर मैं एडवर्टाइजमेंट में जाती हूँ तो ये एंट्री है, advertisement account debit to Pappu advertiser. ये पचास हजार रुपए की एंट्री है। सबसे पहले GST के बारे में बात करूं तो GST का क्रेडिट इसमें लिया नहीं गया है। हो सकता है सामने वाला पार्टी जो है वो GST में अनरजिस्टर्ड हो, इस वजह से क्रेडिट नहीं लिया गया हो, उसने टैक्स इनवॉइस रेज ना किया हो। लेकिन अगर वो रजिस्टर्ड होता तो हमको सेक्शन 16 और section 17 subsection 5 of the CGST act देखना पड़ता। वो क्या बोलता है, सेक्शन 16 बोलता है अगर आपको GST का क्रेडिट चाहिए तो आपके पास टैक्स इनवॉइस हो, होना चाहिए, आपको सर्विस रिसीव हो जाना चाहिए, टैक्सेस का पेमेंट हो जाना चाहिए गवर्नमेंट को, रिटर्न फाइलिंग हो जाना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जीएसटीआर 2B में रिफ्लेक्शन होना चाहिए। और सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 बोलता है कि ब्लॉक क्रेडिट के कारण आप क्रेडिट नहीं ले पाते इवन if आप उसको बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो। तो यहाँ पर तो देखिए सामने वाला पार्टी मैं मान लेती हूँ अनरजिस्टर्ड है, इस कारण उसने GST की इनवॉइसिंग नहीं की है। लेकिन अब मैं बात करती हूँ TDS के एस्पेक्ट के बारे में। TDS का सेक्शन 194C क्या बताता है कि आपको TDS डिडक्ट करना पड़ेगा 1% इन केस ऑफ इंडिविजुअल या एचयूएफ है सामने वाला, अदर देन इंडिविजुअल या एचयूएफ 2%। तीस हजार से ज्यादा अगर सिंगल बिल का वैल्यू है तो, और एग्रीगेट में अगर 1 लाख से ज्यादा है तो इस केस में 30,000 से ज्यादा आपको दिख रहा है तो मुझे TDS काटना था। और ये पप्पू एडवर्टाइजर मुझे इंडिविजुअल लग रहा है तो 1% TDS काटना था। तो मैंने TDS काटा है या नहीं काटा है जरा देख लेते हैं। एस्केप कर रही हूं मैं, मैं सिंपली डिस्प्ले में जाने वाली हूँ।
अकाउंट्स बुक में जाऊँगी मैं और मैं जाऊँगी लेजर में, एल में जाती हूँ लेजर में। जाने के बाद मैं पप्पू एडवर्टाइजर का लेजर देखती हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे ऑल्ट एफ टू करती हूँ, स्पेस दो बार मारूँगी तो पूरा पीरियड कवर हो जाएगा। तो यहाँ पर एंट्री तो करी हुई है, टीडीएस नहीं काटा। तो टीडीएस नहीं काटोगे तो इंटरेस्ट लग जाएगा। टीडीएस नहीं काट रहे, one percent interest per month और पार्ट ऑफ मंथ के हिसाब से लग जाएगा आपका। तो वो आपको देखना है। आपको सिंपली पीएल में जाना है। यहाँ पर जाके चलिए मैं वाउचर में एंट्री करती हूँ। सबसे पहले मैं पीएल में जाऊँगी। पीएल में जाने के बाद इनडायरेक्ट एक्सपेंस में मैं एक बार आती हूँ और एडवर्टीजमेंट में आती हूँ। यहाँ पर मुझे कंट्रोल एंटर करके इसे एडिट करना होगा क्योंकि यहाँ पर टीडीएस नॉट एप्लीकेबल किया हुआ है, इसको एप्लीकेबल करना होगा। ठीक है, पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर्स जो है वो मैंने सिलेक्ट किया है। पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर्स का कैसे मैंने क्रिएट किया था मैं कंट्रोल एंटर करके आपको बता देती हूँ। यहाँ पर पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर का सेक्शन लिख दिया 194 सी। पेमेंट कोड जो है लास्ट थ्री जो है अपना अल्फाबेट्स वो रहेगा, डिजिट और अल्फाबेट 94 सी। लिमिट सिंगल बिल का तीस हजार और थ्रेशोल्ड एक lakh. One percent without with PAN, without PAN twenty percent individual के केस में या एचयूएफ के केस में, अदर डिडक्टी के केस में with PAN two percent, without PAN twenty percent. ठीक है, ये डिटेल्स मैंने डाल दिया है और मैंने इसमें डाल दिया है पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर। अब पप्पू एडवर्टाइजर जो है उसको एडिट करना होगा। यहाँ पर टीडीएस को एप्लीकेबल येस करना होगा और इसको इंडिविजुअल और एचयूएफ मैंने बोला है और deduct TDS in same voucher को मैं नो रख रही हूँ। ठीक है, मैं अलग से वाउचर एंट्री करके आपको दिखाऊँगी। तो कंट्रोल ए हम कर लेते हैं। करने के बाद आपको सिंपली वाउचर में जाना है। वाउचर में जाके हम एंट्री करते हैं किसका, पप्पू एडवर्टाइजर का। तो इसका टीडीएस मेरे को क्या करना है, डिडक्ट करना है। मैं ट्वेंटी एट का ही अगर ट्राई करती हूँ एंट्री होगा तो, अगर ये आपका ट्वेंटी एट मार्च का मैंने एंट्री किया है तो पप्पू एडवर्टाइजर मेरे को सिलेक्ट करना होगा। मैं एक बार एक रुपए यहाँ पर ले रही हूँ और क्रेडिट क्या करूँगी, TDS, TDS payable on contract, ये बनाना पड़ेगा ऑल्ट सी से, टीडीएस पेबल ऑन कॉन्ट्रैक्ट। ये मेरा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में आएगा, ये मेरे टीडीएस के अंतर्गत आएगा और ये पेबल टू कॉन्ट्रैक्ट में आएगा, payment to contractor. Control A करते हैं। अगेंस्ट रेफरेंस में जो जर्नल एंट्री मैंने की थी उसकी रेफरेंस में सिलेक्ट कर लेती हूँ। सिलेक्ट करने के बाद देखिए दस हजार अपने आप डिडक्ट हो गया। आप बोलोगे मैम दस हजार क्यों हुआ, वन परसेंट अगर आप पाँच हजार, अ, प-, पचास हजार का करोगे तो क्या दस, अ, दस हजार तो नहीं होगा ऑब्वियसली। लेकिन यहाँ पर मैं कितना परसेंट कर रही हूँ, ट्वेंटी परसेंट, बिकॉज मेरे पास उसका पैन अवेलेबल नहीं है, इसलिए ट्वेंटी परसेंट डिडक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर हम दस हजार करके एंट्री कर लेते हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट, आप नरेशन लिखो। काफी अकाउंटेंट्स हैं जो नरेशन नहीं लिखते हैं। बीइंग टीडीएस पेबल या TDS deducted of Pappu advertiser. तो ये करना आपके लिए बहुत ही जरूरी है ताकि हम लोग को पता रहे कि क्या रीजन से TDS डिडक्ट हुआ है। ओके, अब ये हो चुका है हमारा। अब हम दूसरी जगह जाते हैं, पीएल के दूसरे हेड्स में हम जाते हैं, ऑडिट फीस एंड रेम्यूनरेशन। अगर हम इसको एंटर करें तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑडिट फीस का जो है प्रोविजन एंट्री किया गया है। तो at the end of the month आपको बताना पड़ता है, प्रोविजनिंग एंट्री करनी पड़ती है इलेक्ट्रिसिटी बिल की, टेलीफोन की, ऑडिट फीस की, ये सब करना जरूरी है। तो इन्होंने किया है, दैट्स गुड। अब आगे चलते हैं, बैंक चार्जेस में जाते हैं। बैंक चार्जेस की बात करें तो ये बैंक चार्जेस मेरा जून से रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो एक क्वेश्चन आता है कि मैम अप्रैल और मई, मई का बैंक चार्जेस कहाँ गया? तो ये क्वेश्चन आप पूछ सकते हो एज एन ऑडिटर या एज एन Accountant, आप देख सकते हो बैंक स्टेटमेंट में। अब इसके बाद है ना बहुत सारे जो जन जो है वो बैंक चार्जेस का GST क्लेम नहीं करते, रीजन कुछ भी हो सकता है। अगर आपको GST क्लेम करना है तो आप कर सकते हैं और नहीं करना है तो रीजन ये हो सकता है कि बहुत छोटा अमाउंट होता है, इस वजह से नहीं करना चाहते, तो वो आप देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम ब्रॉडबैंड चार्जेस में जाते हैं। ब्रॉडबैंड चार्जेस जो है वो आप देखिए सेम अमाउंट आ रहा है, आठ सौ चौबीस रुपया शायद कोई प्लान लिया गया हो पर मंथ के बेसिस पे eight twenty four rupees payment हो रहा है। लेकिन अगर आप देखोगे तो यहाँ एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह महीने की बुकिंग हुई है, बारहवें महीने की बुकिंग नहीं हुई है, मार्च की बुकिंग नहीं हुई है। लेकिन हम लोग को मार्च का खर्चा तो मैं मार्च में बुक करूंगी, इस साल का खर्चा इस साल को बुक करना है, नेक्स्ट ईयर का खर्चा नेक्स्ट ईयर को बुक करना है। तो इस साल का खर्चा अगर हम इस साल बुक करेंगे तो अक्रूवल बेसिस ऑफ Accounting हमें फॉलो करना है। कैसे करेंगे? इसको डुप्लीकेट एंट्री कर देती हूँ मैं, सत्ताईस मार्च का एक एंट्री करती हूँ। डुप्लीकेट कैसे करते हैं? ऑल्ट टू करके मैं करती हूँ, एफ टू करके मैं काम करती हूँ, सत्ताईस मार्च दो हजार इक्कीस की एंट्री मैं मारती हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आठ सौ चौबीस रुपया जो है वो मैं कर दी हूँ बीइंग ब्रॉडबैंड चार्जेस पेबल। ठीक है, तो ऐसे मैंने कर दिया, कंट्रोल ए कर देते हैं हम। अब आगे चलते हैं, कार इंश्योरेंस में आते हैं। तो जैसे ही कार इंश्योरेंस हमारे दिमाग में आता है हमको पता चलता है यार ये तो सेक्शन सेवनटीन सब सेक्शन फाइव में कवर होता है, ब्लॉक क्रेडिट होता है, मतलब क्रेडिट इसका जो है वो नहीं मिलेगा। तो क्रेडिट नहीं मिलेगा तो क्या इन्होंने क्रेडिट ले लिया है, देखते हैं। तो अगर मैं अंदर जाके देखूं तो यहाँ पर आपको दिखेगा ऊपर ऊपर तो लग रहा है यार क्रेडिट तो लिया गया है। अब क्या करना होगा, यहाँ पर अंदर मैं गई हूँ कंट्रोल एंटर करके, इसको यस करती हूँ सेट ऑल्टर डिटेल को। यहाँ पर ऑल डब्ल्यू में आप जाइए, यहाँ पर देखिए डेट्स दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर is ineligible for ITC को नो किया गया है। हमको in is ineligible for ITC को यस करना होगा क्योंकि ये इनएलिजिबल है। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे यस करना होगा और कंट्रोल ए मैं कर देती हूँ। तो अगर मैं इनएलिजिबल आईटीसी को यस करती हूँ तो इसका रिफ्लेक्शन कहाँ आता है? इसका रिफ्लेक्शन आपका GST R three B में, थ्री बी में इनएलिजिबल आईटीसी में आएगा। तो देखते हैं आ रहा है या नहीं आ रहा है। हम सिंपली डिस्प्ले में जाते हैं और स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में जाते हैं और GST रिपोर्ट में जाते हैं। GST आर थ्री बी में हम जैसे ही जाएँगे, हम ऑल्ट एफ टू करते हैं, स्पेस मार देते हैं ताकि पूरा पीरियड जो है वो खुल जाए। थोड़ा टाइम लगता है तो पूरा पीरियड जो है वो खुल गया है। अब एलिजिबल आईटीसी में हम देखते हैं, देखिए यहाँ पर रिफ्लेक्शन हो रहा है as per section 17 subsection 5, ineligible ITC में इसका रिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये एंट्री तो ठीक है, लेकिन एक और चीज हम लोग को यहाँ पर ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है? अगर आप indirect expenses में जाओगे तो यहाँ पर कार इंश्योरेंस की एंट्री जो अगर आप देखोगे, कार इंश्योरेंस की एंट्री डेबिट किया गया है ताकि Tally Prime को पता चले कितना आईटीसी ब्लॉक्ड है। लेकिन ये जो 872.39 है, यहाँ पर दिख रहा है आपको 872.39, इसको मेरे को कार इंश्योरेंस के वैल्यू से ऐड करना है। तो एक एंट्री मेरे को करना पड़ेगा जर्नल के वाउचर में, car insurance account debit to input CGST to input SGST 9 जून को, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे कार इंश्योरेंस डेबिट करके? पहले मैं अमाउंट आपको वापस से कंफर्म कर देती हूँ, 872.39। ये कार इंश्योरेंस अभी नौ हजार छह, अ, सिक्स नाइनटी थ्री दिखा रहा है, थोड़े देर बाद 11,000 दिखाएगा, क्योंकि ये जो क्रेडिट है हमें मिलेगा नहीं। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, जर्नल में जाके एंट्री करनी होगी। तो कैसे हम एंट्री करेंगे, वाउचर में जाएँगे हम, सिंपली हम कहाँ जाएँगे, जर्नल में ही हम हैं, एफ टू करके 9 जून डेटेड एंट्री कर देंगे। 2020 होगा यहाँ पर, मैंने गलती से 21 ले लिया है, ये भी ध्यान दे कि डेट आप सही से ले, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे को कार इंश्योरेंस लेना होगा, एक बार मैं एक रुपया लिख रही हूँ। क्रेडिट, अ, इनपुट्स SGST और CGST को करना होगा 872.39, ठीक है। और क्रेडिट करना होगा मेरे को इनपुट SGST को 872.39 था या 93 था, ऐसा कुछ था, वो हम लोग को करना होगा। करने के बाद यहाँ पे कंट्रोल एन करके 872.39 इंटू 2 कर देते हैं, तो 1744.78 आ रहा है। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं 1744.78। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने एंट्री जो है वो कर दी है, क्रेडिट कर दिया है, मतलब उसको हटा दिया है और कार इंश्योरेंस के वैल्यू को बढ़ा दिया है, ठीक है। आप नरेशन लिख दीजिए, being car insurance value increased, ठीक है, तो ऐसे मैंने वैल्यू इंक्रीज कर दी है क्योंकि इसका क्रेडिट मिलेगा नहीं। पीएल में हम जा सकते हैं। पीएल में जाने के बाद यहाँ पर देखिए कार इंश्योरेंस का वैल्यू जो है वो इंक्रीज हो गया है। ठीक है, यहाँ पर इंक्रीज हो गया है। ओके, अब ये कार इंश्योरेंस जो है, बहुत सारे जन क्या होता है ना, and at the mid of the year insurance लिया जाता है और ये इंश्योरेंस एक साल का होता है, जिस कारण आपको प्रीपेड में जो है वो बाइफर्केशन करना बहुत जरूरी है, प्रीपेड और पोस्टपेड। ठीक है, प्रीपेड जो है वो आपका, ये जो क्या है, ये प्रीपेड माना गया है, पहले से पेमेंट हो गया, नेक्स्ट ईयर का माना गया है। अगर सपोज कीजिए ये कार इंश्योरेंस पूरे एक साल का है, मतलब जून से लेकर जून तक का है, तो जून से लेकर मार्च तक, तक का जो कार इंश्योरेंस है वो इस साल का खर्चा है और बाकी का खर्चा जो है वो नेक्स्ट महीने का होगा, मतलब नेक्स्ट ईयर का होगा। तो वो बाइफर्केशन हमको करना होगा और सिंपली एंट्री पास करना होगा, prepaid insurance account debit to car insurance. Prepaid insurance हमारे लिए क्या हो जाएगा, असेट हो जाएगा। तो ये भी हमको ध्यान रखना है। मैं आपको एक एंट्री बता देती हूँ एक बार करके, वाउचर में जाके जर्नल में आप यहाँ पर ऑल्ट सी करके प्रीपेड इंश्योरेंस बना सकते हैं। प्रीपेड इंश्योरेंस आपका क्या है, करंट एसेट के अंदर इसमें ऑलरेडी क्रिएटेड है, तो यहाँ पर आप प्रीपेड इंश्योरेंस डाल सकते हैं। ठीक है, कंट्रोल एंटर, ये देखिए करंट एसेट में आ रहा है ये। तो सपोज कीजिए 2000 जो है वो पहले से पेड है, तो आपको पीरियड के हिसाब से डिसाइड करना पड़ेगा। और क्रेडिट आप क्या करोगे, क्रेडिट आप इंश्योरेंस को कर दोगे, कार इंश्योरेंस को, तो इसका वैल्यू कम हो जाएगा कार इंश्योरेंस का, और कार इंश्योरेंस का वैल्यू कम हो जाएगा और प्रीपेड में बैलेंस शीट में रिफ्लेक्ट होने लग जाएगा। तो ये आप काम कर सकते हो, लेकिन आपको डिसाइड देखना पड़ेगा कि कितना महीने का प्रीपेड है और कितना महीने का आपका इस साल का खर्चा है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कैरेज इनवर्ड के बारे में। कैरेज इनवर्ड से ही सुनते ही आपको ये ध्यान में आता है, जब हम परचेज करते हैं तब जो हम पैसा देते हैं that is my carriage inward. तो परचेज के समय जो भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा हम दे रहे हैं वो मेरा कैरेज इनवर्ड होता है, वो मेरा डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, लेकिन यहाँ पर तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस में आ रहा है। तो पहले तो हेड चेंज करना होगा। जाते हैं कैरेज इनवर्ड को हम क्या करते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर डाल देते हैं। तो मैंने डायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर इसको डाल दिया है, कंट्रोल ए कर दिया है। ठीक है, तो डायरेक्ट एक्सपेंस में आपको डालना था। देखिए अब ये डायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर जो आया है आपको रिफ्लेक्ट कर रहा है। ठीक है, अब कैरेज इनवर्ड जो है अभी का अगर मैं बात मानूं तो सामने वाला जो गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी है उसके पास दो ऑप्शन है, या तो वो फॉरवर्ड चार्ज में ले या रिवर्स चार्ज में। फॉरवर्ड चार्ज में वो फाइव परसेंट या ट्वेल्व परसेंट ले सकता है, उसके पास ऑप्शन है। और रिवर्स चार्ज में है तो वो अपने टैक्स इनवॉइस में रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, हमको खुद को पेमेंट करना है गवर्नमेंट को रिवर्स चार्ज में। तो इस केस में ये जो है फॉरवर्ड चार्ज में है क्योंकि उसने अपने टैक्स इनवॉइस में रिफ्लेक्ट किया है। तो ऐसे आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ गलतियाँ जो है वो हम ठीक करते हैं।
कंप्यूटर एक्सेसरी की बात करें तो ये जो है इसका क्रेडिट लिया गया हो, लिया गया है, तो इसके क्रेडिट के लिए आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी है। That is section 16, tax invoice होना चाहिए, गुड्स मिल जाना चाहिए, पेमेंट हो जाना चाहिए और आपका रिटर्न फाइलिंग होना चाहिए। प्लस टू बी में रिफ्लेक्शन होना बहुत जरूरी है, अगर टू बी में रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है तो क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। और कंप्यूटर एक्सेसरी की अगर मैं बात करूँ आपके साथ तो कंप्यूटर एक्सेसरी सीन्स 5000 से कम का वैल्यू का है और इसलिए मैं कैपिटलाइज नहीं कर रही हूँ, नेग्लिजिबल है, इसलिए मैं पीएल आइटम में ही डाल रही हूँ, इसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मान रही हूँ। तो आपको देखना होगा कि प्रॉपर बाइफर्केशन है रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर में। अब बात करते हैं कुरियर चार्जेस के बारे में। कुरियर के बारे में अगर हम बात करें तो आपको देखना है प्रॉपर इसका डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन हो, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कुरियर के केस में। ओके, डेप्रीसिएशन की बात करें तो डेप्रीसिएशन जो है वो आपका एंट्री अगर मैं आपको दिखाऊं तो depreciation account debit to car at the year end ही ये पास किया जाता है डेप्रीसिएशन का एंट्री। वो डिपेंड करता है डेप्रीसिएशन आपका Income Tax के अनुसार भी होता है और आपका कंपनीज एक्ट के अनुसार भी। अगर आप एक कंपनी है वेदर प्राइवेट और लिस्टेड या पब्लिक, तो आपको कंपनीज एक्ट फॉलो करना है। अदर देन दैट आपको अगर आप इंडिविजुअल पार्टनरशिप फर्म हो या कोई और हो जिसमें कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल नहीं है, तो आप टैक्स ऑडिट की जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो आप फॉलो कर सकते हैं। तो आपको मैंने एक शीट प्रोवाइड करा है, इसमें आपको दिख जाएगा, इसमें आपका कंपनीज एक्ट के हिसाब से भी है और Income Tax एक्ट के हिसाब से भी डेप्रीसिएशन कैलकुलेट हुआ है। प्लांट एंड मशीनरी में 15% और आपका कंप्यूटर में 40% डेप्रीसिएशन है, तो आपको उस हिसाब से कैलकुलेट करना पड़ेगा डेप्रीसिएशन का, कंप्यूटेशन आपको करनी पड़ेगी। अब डोनेशन की बात करते हैं तो डोनेशन का खर्चा ये लोग कैश में कर रहे हैं। कैश में डोनेशन का खर्चा अगर आप 2000 से ज्यादा करते हो तो आपको 80 जी में जो डिडक्शन मिलता है वो नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए कैश का खर्चा क्या हो रहा है, 2000 से ज्यादा हो रहा है, तो आपको बताना पड़ेगा एज एन अकाउंटेंट या एज अ कंसल्टेंट कि आप 2000 से ज्यादा नहीं कर सकते, आपको 80 जी में नहीं मिलेगा। प्लस आपको ये भी खर्चा भी डिसअलाउड होता है फोर्टी ए थ्री के हिसाब से अगर आप 10,000 से ज्यादा पेमेंट करते हो कैश में सिंगल डे में सिंगल पार्टी को, तो आपको ये ध्यान रखना है कि कैश में ऐसी खर्चा ना हो, ठीक है, और कैश नेगेटिव ना हो, ये भी आपको ध्यान रखना है, कैश जो है पॉजिटिव हो। ओके।
फैक्ट्री इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, जैसे ही हम फैक्ट्री इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस में देख रहे हैं, हम लोग को एक चीज दिमाग में आ रहा है, यार ये तो फैक्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस है। फैक्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस है, इसका मतलब क्या है कि ये डायरेक्ट एक्सपेंस है, ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है। तो आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंस में क्यों डाला हुआ है, इसको डायरेक्ट में डालो। तो हम जाते हैं, तो फैक्ट्री एक्सपेंसेस को मैं डालती हूँ डायरेक्ट में, डायरेक्ट एक्सपेंस में डाल रही हूँ, ठीक है, डायरेक्ट एक्सपेंस में इसकी क्लासिफिकेशन। इलेक्ट्रिसिटी में GST एप्लीकेबल नहीं है अगर मैं आपको इंफॉर्मेशन दूं तो। और फैक्ट्री इलेक्ट्रिसिटी में थोड़ा पैटर्न चेक करिए, प्रीवियस ईयर से कंपेयर भी कर सकते हैं कि क्या प्रोडक्शन बढ़ा था, इतना इलेक्ट्रिसिटी का बिल क्यों आया, ये सब आप एनालाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए मई जून जुलाई में इलेक्ट्रिसिटी का कोई खर्चा नहीं है, शायद लॉकडाउन हो इस वजह से मई जून जुलाई में कोई खर्चा नहीं था, फैक्ट्री बंद था इसलिए इलेक्ट्रिसिटी बिल जीरो है। तो आप थोड़ा फ्लक्चुएशन इसमें नोट कर सकते हैं, मैनेजमेंट से पूछ सकते हैं, प्रीवियस ईयर को देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। और जो बिल है ऑब्वियसली कंपनी के नाम पे होनी चाहिए, जो बिजनेस है उसके नाम पे होनी चाहिए, तभी आपको इसका खर्चा मिलेगा। ओके, अब इंटरेस्ट ऑन TDS हो सकता है TDS का लेट पेमेंट हुआ हो, इस कारण आपका इंटरेस्ट लग गया हो, या हो सकता है TDS डिडक्ट नहीं किया गया हो। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, आपको चेक करना है चालान में कितना इंटरेस्ट लगा है, उस हिसाब से आपको आगे बढ़ना है। अब इंटरेस्ट ऑन अनसिक्योर्ड लोन के बारे में अगर मैं बात करूं तो मैं अंदर जाती हूं और देखती हूं कि क्या एंट्री मारी गई है। जैसे ही हम इंटरेस्ट ऑन अनसिक्योर्ड लोन के बारे में हम बात करते हैं तो हमें ये पता चलता है कि section 194 A of the income tax act बताता है कि अगर आप इंटरेस्ट ऑन अनसिक्योर्ड लोन देते हो 5000 से ज्यादा तो आपको TDS जो है वो डिडक्ट करना पड़ता है एट द रेट 10%। तो यहाँ पर TDS जो है वो डिडक्टेड है, that is well and good. यहाँ पर आप देख सकते हैं TDS जो है वो डिडक्ट हुआ है। ओके, इनका नरेशन ये कहीं पर भी नहीं लिख रहे हैं। आपको इंटरेस्ट कैलकुलेशन भी चेक करना है कि मार्केट का जो प्रिवेलिंग रेट है उस हिसाब से इंटरेस्ट लग रहा है या नहीं लग रहा है, उससे ज्यादा तो इंटरेस्ट नहीं लग रहा है। ये आपको ध्यान रखना है कि मार्केट के प्रिवेलिंग रेट में इंटरेस्ट लग रहा है, ठीक है। प्लस आपका इंटरेस्ट जो है पर एनम के हिसाब से कैलकुलेट हो रहा है या नहीं, अगर कोई नया लोन दिया गया है तो उस पर इंटरेस्ट कैलकुलेट हुआ है या नहीं, तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। चेक आप कैसे करेंगे, आप बैलेंस शीट में जाएंगे, बैलेंस शीट में जाने के बाद आपको लोन्स में जाना है। आप देख सकते हैं यहाँ अनसिक्योर्ड लोन काफी आ रहे हैं, सबका TDS डिडक्ट हुआ है या नहीं, जैसे ये जो पार्टीज है इनका TDS काटा गया है या नहीं 10% के हिसाब से, इनके पास पैन नहीं है तो 20% के हिसाब से TDS डिडक्ट हुआ है या नहीं, ये आपको देखना है।
ये हम लोगों ने कर लिया है, समझ लिया है कि क्या क्या होगा। अब लीगल सर्विस में जाते हैं। लीगल सर्विस लिया गया है रमेश से, जो सपोज कीजिए एक एडवोकेट है, तो लीगल सर्विस अगर लेते हैं हम तो आपको बहुत सारी बातें याद आनी चाहिए। लीगल सर्विस TDS डिडक्ट होता है 194 जे में, ये आपको याद होना चाहिए। प्लस आपको ये याद होना चाहिए आरसीएम इस पे एप्लीकेबल है, लीगल सर्विस पे आरसीएम है, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, मतलब कौन पे करेगा, the recipient is liable to pay, तो मुझे पे करना था, क्या मैंने वो एंट्री करी है? तो ये जो है थोड़ा इसको चेकिंग करते हैं, कंट्रोल एंटर करते हैं। इसने तो GST एप्लीकेबल करी ही नहीं है, करनी होगी ना यहाँ पे एप्लीकेबल, GST तो एप्लीकेबल है। यहाँ पर टैक्सेबिलिटी को टैक्सेबल करना होगा और रिवर्स चार्ज को येस करना होगा, 18% आपको डालना होगा। तो ये आपको बातें ध्यान में रखनी होगी कि रिवर्स चार्ज यहाँ पर येस करना होगा। कंट्रोल ए करते हैं, ठीक है। तो ये अमाउंट हम 34,000 जो है वो डाल देते हैं। प्लस इसमें आपको लीगल सर्विस पे क्या है, TDS भी है, तो यहाँ TDS जो है एप्लीकेबल करना होगा। फीस फॉर प्रोफेशनल सर्विस 194 जे में, तो कंट्रोल एंटर करती हूँ, मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ था फीस फॉर प्रोफेशनल सर्विस। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्शन 194 जे है, पेमेंट कोड 4JB है, विथ पैन 10% TDS, विदाउट पैन 20%, और थ्रेशोल्ड इसका 30,000 है। 30,000 से ज्यादा आपका क्या डिडक्ट होगा, TDS जो है वो डिडक्ट होगा, ठीक है। यहाँ पर आप रेफरेंस नंबर दे सकते हैं, जैसे रमेश टू, इसके इनवॉइस नंबर ही मैं दे देती हूँ और डेट आप 28 मार्च दे सकते हैं, ठीक है। अब रमेश में जाते हैं, यहाँ पर TDS को यस करना होगा और यहाँ पर आपको इंडिविजुअल या एचयूएफ सिलेक्ट कर लेती हूँ मैं रमेश का, रेसिडेंट सेम वाउचर को नो कर देती हूँ, कंट्रोल ए करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारी इंफॉर्मेशन डाल दी है। अब मैं TDS की एंट्री करने जा रही हूँ। TDS की एंट्री कहाँ करेंगे, वाउचर में करेंगे। यहाँ पर हम डाल देते हैं TDS की एंट्री जो है हम कर लेते हैं। पहले हम देखते हैं कि इसकी एंट्री कब हुई थी, इनडायरेक्ट एक्सपेंस की एंट्री अगर लीगल सर्विसेज में हम जाएं तो इसकी एंट्री जो है ये हुई थी 28 मार्च को। तो 28 मार्च का मैं देखती हूँ, मैं जाती हूँ वाउचर में F2 करती हूँ, 28 मार्च 2021 हम सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। डेबिट क्या करेंगे, रमेश को डेबिट करेंगे एक रुपए से। क्रेडिट क्या करेंगे, TDS पेबल ऑन प्रोफेशन मुझे बनाना होगा, TDS पेबल ऑल्ट सी करके मैंने बनाया है ऑन प्रोफेशन।
ठीक है, ये कहाँ आएगा मेरा? ड्यूटीज एंड टैक्सेस में रिफ्लेक्ट होगा, ये TDS में आएगा और ये फीस फॉर प्रोफेशनल services में आएगा। अगेंस्ट रेफरेंस आपको सिलेक्ट करना है। फिर वापस से आपके पास अगर पैन नहीं है तो 6800 जो है वो डिडक्ट होगा, नहीं तो अगर आप पैन डालते हो तो आपका कम डिडक्ट होगा, 10% के हिसाब से डिडक्ट होगा, दैट इज 3400। तो एक बार मैं ये अज्यूम करती हूँ इनका पैन प्रोवाइडेड नहीं है। Being TDS payable on profession, ये आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो TDS हमने डिडक्ट कर लिया। अब अगर आप डिडक्ट टाइमली नहीं करते तो वो ऑब्वियसली इंटरेस्ट लगेगा, 1% के हिसाब से आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ। ठीक है, अगर आप डिडक्ट नहीं कर रहे हो तो ये ध्यान रखना है आपको। तो ये मंथली बेसिस में होना देखो कितना जरूरी है। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो जल्दी से प्रेस कर लीजिए। कैसा लग रहा है आपको वीडियो जरूर बताएँ। चलिए तो स्टार्ट करते हैं वापस से। अ, अब हमको एक चीज और देखना था, क्या देखना था? लीगल services में मैंने आरसीएम को येस किया था, तो यहाँ पर डीओजी में हम जाएँगे, डिस्प्ले में जाएँगे, स्टैट्यूटरी रिपोर्ट्स में जाएँगे और कहाँ जाएँगे? GST रिपोर्ट में। तो यहाँ पर GST या थ्री बी में हम जाते हैं, ऑल्ट एफ टू करके स्पेस स्पेस कर देते हैं, थोड़ा टाइम ले रहे हैं। तो यहाँ अनसर्टेन ट्रांजैक्शन कुछ आ रहा है, ठीक है, ये हम देख लेंगे। अ, अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आरसीएम टू बी बुक्ड में आ रहा है, मतलब अभी तक बुकिंग नहीं हुई है। तो कैसे बुकिंग होगी? टू बी बुक्ड नहीं आना चाहिए, तो कैसे बुकिंग होगी? यहाँ पर देखिए लाइबिलिटी बुक्ड बैलेंस लाइबिलिटी यहाँ पर आपको रिफ्लेक्ट कर रही है। ठीक है, अभी तक ये जो है बुकिंग नहीं हुई है आरसीएम की, ये लास्ट वाली एंट्री की, तो हमको यहाँ पर बुकिंग करनी होगी। ठीक है, तो हमको देखना होगा कैसे बुकिंग होता है। तो बुकिंग अगर मैं करना चाहूँ तो यहाँ पर जो अमाउंट है, ये बहुत सारी चीजों की बुकिंग नहीं हुई है, इतने सारे अमाउंट्स की जो है वो बुकिंग नहीं हुई है। तो कैसे हम इसका बुकिंग करेंगे मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर आपको स्टैट्यूटरी एडजस्टमेंट में जाना है, स्टैट एडजस्टमेंट में जाना है। एक मिनट, पहले हम यहाँ जाते हैं आरसीएम वाली बुकिंग में, ऑल्ट एफ टू करते हैं। सपोज हम लेते हैं पीरियड, हम लेते हैं, एक मिनट पीएल में मैं जा रही हूँ, पीरियड हम ले लेते हैं। सपोज लीगल services का 28 मार्च को था ना, तो हम एक बार 28 मार्च का पीरियड जो है उसको लेकर आपको क्लियरिफाई करते हैं। डिस्प्ले में जाते हैं, डीओजी में जाते हैं, थ्री बी में जाते हैं, ऑल्ट एफ टू करते हैं। ये 28 मार्च का ही मैं एक बार लेके आपको समझाने का कोशिश करती हूँ, क्योंकि इस अकाउंटेंट ने काफी कुछ बुकिंग नहीं कर रखा।
तो यहाँ पर 6120 की जो एंट्री है ये देखते हैं, ये वाली जो है इसकी बुकिंग नहीं हुई है रमेश की इनपुट क्रेडिट की रिलेटेड टू आरसीएम। तो यहाँ पर स्टैट एडजस्टमेंट में हम जाएँगे, यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे increase of tax liability and input tax credit, ये सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद इसमें क्या हो रहा है, increase of tax liability and input tax credit क्यों मैं कर रही हूँ, इसलिए मैं कर रही हूँ क्योंकि दोनों ही इंक्रीज हो रहा है, मेरा टैक्स लाइबिलिटी भी इंक्रीज हो रहा है और मेरा क्रेडिट भी इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पर input C GST RCM duties and taxes GST central tax में डालना है, टीडीएस नॉट एप्लीकेबल करना है, टीसीएस भी नॉट एप्लीकेबल है, कंट्रोल ए करते हैं, रेट आपका 2.5% है, ठीक है, टैक्सेबल वैल्यू thirty five, thirty four thousand, sorry two point five percent नहीं है, नौ परसेंट है, अठारह परसेंट के हिसाब से ना, तो 34,000 यहाँ पर अपन को डालना है। यहाँ पर आप कितना डालोगे अमाउंट, आई थिंक, uh, ये आपका 3060 था, 18% अगर हम करते हैं, डेबिट करेंगे input S GST RCM payable, sorry RCM, इसको डेबिट करेंगे, ये GST में आएगा और ये हमारा स्टेट टैक्स होगा, इसमें आपका नॉट एप्लीकेबल रहेगा टीसीएस, और टीसीएस भी आपका नॉट एप्लीकेबल रहेगा, ठीक है। 3060 हम करेंगे, फिर हम क्रेडिट करेंगे input CGST RCM payable, ये आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेस GST, और कौन सा टैक्स आएगा, सेंट्रल टैक्स में आएगा, और यहाँ पर आपका नॉट एप्लीकेबल टीडीएस और टीसीएस नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। 3600 हम कर देते हैं, 3060 था शायद, वो कर देते हैं। क्रेडिट होगा input S GST RCM payable, duties and taxes GST, और ये स्टेट टैक्स होगा, और आपका not applicable TDS, not applicable TDS, ठीक है। तो ये एंट्री मैंने booking of RCM entry made, ठीक है। अब देखिए मेरा जो है लाइबिलिटी जो है बुक हो गया, बैलेंस लाइबिलिटी जीरो हो गया है, ठीक है। अब अगर मैं बाहर जाऊँ तो आरसीएम की जो लाइबिलिटी यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रही थी कि मुझे बुकिंग करनी थी, लेकिन अब तो मैंने बुकिंग कर दी तो यहाँ पर रिफ्लेक्ट नहीं कर रही है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आरसीएम की लाइबिलिटी को आपको बुक करना होगा, फिर पेमेंट करना होगा। पेमेंट के लिए हम कहाँ जाएँगे, वाउचर में जाएँगे। पेमेंट, अब पेमेंट जो है 28 मार्च का डेटेड था ना बुकिंग का, तो पेमेंट क्या होता है, अगर मैं मार्च का GST आर थ्री बी की बात करूँ तो मार्च की GST R three B next month payment होती है। नेक्स्ट मंथ कब पेमेंट होगी, 20 तारीख को, तो 20 अप्रैल को एंट्री होगी। क्या एंट्री होगी एक बार मैं बता देती हूँ यहीं पर करके। Input C GST आरसीएम पेबल जो आपका थ्री जीरो सिक्स जीरो था, डेबिट करना होगा। Input S GST RCM payable three zero six zero. अब इसका पेमेंट भी आपको करना पड़ेगा, ठीक है। बैंक के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, जो भी आपका बैंक अकाउंट क्रिएटेड है उसके थ्रू आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो आपको बैंक अकाउंट के थ्रू जो है आप क्रिएट कर सकते हो, जैसे H D F C bank में क्रिएट कर रही हूँ बैंक अकाउंट में, उसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे आपको पेमेंट करना है, ओके। कब करना है? बीस अप्रैल को आपको पेमेंट करना होगा। तो मैंने एंट्री आपको दिखा दी है। अब हम आगे बढ़ते हैं, पीएल में जाते हैं। हम कहाँ तक पहुँच चुके थे? हम लीगल सर्विस तक पहुँच चुके हैं। अब हम प्रिंटर में जाते हैं। प्रिंटर में आप एक देखिए, प्रिंटर दस हजार का यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रहा है एज अ, ये तो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, इसमें इसको तो फिक्स एसेट में होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कहाँ दिखा रहा है, ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस में रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो आप इसको एंटर कीजिए। एंटर करने के बाद इसको प्रिंटर को कंट्रोल एंटर करके फिक्स एसेट में डाल दीजिए। फिक्स एसेट में डालना जरूरी है, कंट्रोल ए कर दीजिए। This is my fix asset, यहाँ पीएल में रिफ्लेक्ट नहीं होगा, ओके। अब मैंने पीएल से हटा दिया है। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, जो भी आपका स्टेशनरी का खर्चा है उसका प्रॉपर वाउचर डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन रखिए, ठीक है। प्रोफेशनल टैक्स का खर्चा जो होता है आपको साल में एक बार कम पे, पे करना पड़ता है। एम्प्लॉयर्स जो प्रोफेशनल टैक्स होता है ढाई हजार रुपया फीस लगता है उसका, तो वो पेमेंट हो गया है। अब सैलरी में हम जाते हैं, सैलरी एक्सपेंस के बारे में हम थोड़ा बात करते हैं। सैलरी एक्सपेंस अगर देखो तो आपका आ रहा है जून से, तो एक क्वेश्चन आएगा जून कब से आ रहा है? जून मतलब तीस जून का सैलरी इन्होंने दिया, मतलब जून का ही सैलरी हम मान रहे हैं। तो ये लोग जो है फरवरी तक का दिया, मतलब जून से एम्प्लॉय ने ज्वाइन किया होगा, इस वजह से ऐसा किया होगा। लेकिन मार्च का तो सैलरी का बुकिंग नहीं हुआ है, तो यार सैलरी का तो बुकिंग एंट्री आपको करना है, जिस चीज का बुकिंग एंट्री आपको करना है, जिस साल का एक्सपेंस है उस साल का तो आप बुकिंग करोगे, तो बुकिंग कैसे होगा? अब ये ट्वेंटी एट फरवरी को बुकिंग हुआ है, ट्वेंटी एट मार्च को मैं कर देती हूँ ऑल्ट एफ टू, इसमें मेरे को सिंपली ऑल्ट टू करके डुप्लीकेट करना होगा और एफ टू करके इसका डेट मुझे अट्ठाईस मार्च करना होगा दो हजार इक्कीस। कंट्रोल ए कर देते हैं। तो देखिए मैंने मार्च का भी बुकिंग कर दिया, लेकिन अभी भी गड़बड़ है। कमेंट करो यार, क्या गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है, प्लीज बताइए क्या कमेंट गड़बड़ लग रहा है आपको। पंद्रह हजार का आप सैलरी दे रहे हो, आपको प्रोफेशनल टैक्स याद है? प्रोफेशनल टैक्स वेस्ट बंगाल का जो स्लैब है, अगर आप वेस्ट बंगाल को बिलोंग कर रहे हो तो मैं बताती हूँ वेस्ट बंगाल का स्लैब क्या बोलता है प्रोफेशनल टैक्स का। अगर आप प्रोफेशनल टैक्स का स्लैब देखोगे, मैं थोड़ा दिखाती हूँ आपको, तो ये बोलता है कि दस हजार तक तो आपका प्रोफेशनल टैक्स लगता ही नहीं है, दस हजार से पंद्रह हजार तक आपका एक सौ दस रुपया लगेगा। तो यार ये पंद्रह हजार का सैलरी है इसका, तो एक सौ दस रुपये इसका काटना था, लेकिन आपने काटा नहीं है, तो प्रोफेशनल टैक्स का भी तो आपको एंट्री करनी पड़ेगी। ओके, तो इसका TDS आप कैसे काटोगे? TDS नहीं, प्रोफेशनल टैक्स। आप वाउचर में जाओगे, वाउचर में सपोज मैं एक बार अट्ठाईस मार्च का ही कर रही हूँ, एक सौ दस रुपये आपको इसका काटना है हर महीने। हर महीने कैसे काटेंगे? सैलरी पेबल टू कौशिक में जाते हैं, यहाँ पे एक सौ दस रुपया लिखते हैं। क्रेडिट क्या करेंगे? प्रोफेशनल टैक्स बनाते हैं, प्रोफेशनल टैक्स पेबल ऑलरेडी शायद क्रिएटेड था, ये एम्प्लॉय का है तो मेरे को क्रिएट करना होगा, प्रोफेशनल टैक्स पेबल एम्प्लॉय लिख देती हूँ। ये आपका आएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, ये आपका क्या है अदर्स में आएगा, ठीक है। ये not applicable TDS, TCS not applicable, control A. तो यहाँ एक सौ दस आपको लेना होगा, TDS deduct, sorry professional tax deduct करना होगा। तो ये ध्यान रखना है, सैलरी तो आप दे रहे हो, what about PF, PSI, what about professional tax, वो तो आपको डिडक्ट करना है। पीएफ ईएसआई कब करना है? अगर मैं पीएफ ईएसआई की आपको बात करूँ तो पीएफ ईएसआई की एप्लीकेबिलिटी आपको पता होना चाहिए। EPF registration is mandatory for all establishment which is a factory engaged in an industry having two, twenty or more person, बीस और more person involved है, तो आपका ईपीएफ आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ईपीएफ का कंट्रीब्यूशन चार्ट है कि कितना एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा, कितना एम्प्लॉय, ठीक है। अभी तक के लिए मैं प्रोफेशनल टैक्स में रहती हूँ, पीएल में जाते हैं हम। अब यहाँ पर स्टाफ वेलफेयर आ रहा है। स्टाफ वेलफेयर जो है आपका पांच हजार रुपये आ रहा है। क्या चीज का आ रहा है? डोमिनोज को। इसमें बाई चांस इन्होंने नरेशन लिख दिया है being paid for pizza party, pizza party food and beverages पे ब्लॉक क्रेडिट है, कौन से सेक्शन में? सेक्शन सेवनटीन सब सेक्शन फाइव। इसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है या नहीं वो देख लीजिएगा। तो क्रेडिट तो ऊपर ऊपर लग रहा है, इन्होंने लिया है। कंट्रोल एंटर करते हैं, ब्लॉक क्रेडिट को यस किया है क्या इन्होंने? अगर मैं सेट ऑल्टर में जाऊं तो ब्लॉक क्रेडिट को इन्होंने यस नहीं किया है। ऑल डब्ल्यू करते हैं, यहाँ फर्स्ट अप्रैल दो हजार बीस लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पर टैक्सेबल टू रहेगा, लेकिन यहाँ ब्लॉक क्रेडिट को यस करना होगा, सेट ऑल्टर में फाइव परसेंट डालना होगा, ठीक है। तो ये सब उन्होंने डाला नहीं, ब्लॉक क्रेडिट को यस किया नहीं। एक बार हम जाके देखते हैं, सारा दिख रहा है, ओके।
ठीक है, तो ब्लॉक क्रेडिट को हमको क्या करना था, यस करना था। तो पाँच हजार का अगर मैं ढाई परसेंट करूँ तो कितना होता है, टू पॉइंट फाइव परसेंट, तो आपको वन ट्वेंटी फाइव ही होता है, दैट इज परफेक्ट। तो ये इनएलिजिबल आईटीसी होगा मेरा स्टाफ वेलफेयर में। तो इसका रिफ्लेक्शन कहाँ आएगा गाइस, कंट्रोल ए करते हैं। अगर मैं डिस्प्ले में जाऊँ, स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में जाऊँ, GST रिपोर्ट में जाऊँ और GST आर थ्री बी में जाऊँ, तो यहाँ पर आना चाहिए। मैं एक बार स्पेस मार देती हूँ, कहाँ आएगा ये, सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 इनएलिजिबल आईटीसी में आएगा ये। तो आ रहा है क्या, एक बार देख लेते हैं। एलिजिबल आईटीसी को शिफ्ट एंटर करते हैं, यहाँ पर देखिए डोमिनोज का आ रहा है इनएलिजिबल आईटीसी में, अगर आप देखोगे सेक्शन 17 सबसेक्शन 5, तो ये परफेक्ट है एकदम। अभी भी एंट्री हुई नहीं है। हम लोग को स्टाफ वेलफेयर का अमाउंट 125, 125, 250 से बढ़ाना पड़ेगा। कैसे बढ़ाएँगे, वाउचर में जाएँगे। बढ़ाएँगे क्यों, क्योंकि उसका क्रेडिट तो मिल रहा नहीं है, तो अलग से दिखा के क्या करेंगे, ये मेरे जो आइटम है उसकी कॉस्ट से ही ऐड हो जाएगा। तो हम कहाँ जाएँगे, जर्नल में जाएँगे। इसमें कहाँ जाएँगे हम लोग, स्टाफ वेलफेयर को, स्टाफ वेलफेयर को 250 से बढ़ाना है। क्रेडिट क्या करेंगे, इनपुट सी GST 125 और इनपुट एस GST 125, being staff welfare amount increased, control A. तो ये इंक्रीज क्यों किया गया, क्योंकि उसका कॉस्ट बढ़ जाएगा। पीएल में जाते हैं, शिफ्ट एंटर करते हैं, यहाँ स्टाफ वेलफेयर देखिए मैंने बढ़ा दिया, पहले 5000 था फिर 5250 हो गया। TDS late fees obviously delay किया होगा तो आपको टीडीएस का लेट फीस लगता है, वो आप चेक कर लीजिएगा कितना दिन डिले था। ओके, टेलीफोन चार्जेस यहाँ पर आप देखिए, टेलीफोन चार्जेस रिफ्लेक्ट हो रहा है, सीजीएसटी एसजीएसटी भी लिया गया है। ये टेलीफोन बिल जो है वो आपके नाम पे होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। ये भी आपका कब से आ रहा है, इन्होंने जो है शायद लास्ट मंथ का बुक नहीं किया है। अगर मैं देखूँ तो इनका जो है 12 मार्च का बुकिंग है। 12 मार्च का मतलब ये कौन से बिल का बुकिंग है, फरवरी के बिल का बुकिंग है, मार्च के बिल का भी तो बुकिंग करना था। तो आप पहले बिल चेक कीजिए और मार्च के बिल का भी बुकिंग कीजिए। प्रोविजनिंग एंट्री हम लोग को जरूरत है करने का, इसमें किया हुआ नहीं है। तो हम लोग ये सारी चीजें देखते हैं। अगर हमको इनडायरेक्ट एक्सपेंस की वाउचिंग करनी होती है तो ये सारी चीजें समझते हैं, कैश नेगेटिव नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें ध्यान रखते हैं। होप ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। जरूर कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, कैसा लग रहा है वीडियो जरूर बताएँ। Thank you so much guys.